सब्सक्राइब करें सीटी न्यूज पलामू वबेल आईकॉन दबाकर पाएं परमंदल की ताजा खबरी सबसे पहले सबसे आगे बालुमात परखंड कॉंग्रेस की ओर से आज कई गरीब असहाय लोगों के बीच अनाज का बित्रम किया गया कॉंग्रेस पार्टी के परखंड नियंतरनकच के परभारी हाजी मोतीरू रहमान ने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी का यह संकल्प है कि कोई भी गरीब मजदूर इस आपदा के समय फूखा नहीं रहे उन्होंने कहा कि जारकंड सरकार के खाद आबूर्तिक मंत्री रामेसोर उनाओ के द्वारा इस कोरोना महमारी के समय जिस तरह से गरीवों के लिए कई तरह की कल्यानकारी योजनाय चलाई जा रही है ये अच्छी पहत साबित हो रही है मौके पर उनके साथ परखंड के नियंतरन कच के उपरभारी लखन जैसवाल के लावा और कई कॉंग्रेसी नेता मौजूद थे